हेलो गाई सुबक्त आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नहीं वीडियो कंदर और जैसे कि आप सभी को पता भाई यहां पर रियल्मी की 43-4K स्मार्ट टीवी है यहां पर आप देख सकते हो इसकी मेरे डिस्प्ले क्वालिटी की वीडियो रेडी बना चुका हूं मैं और इसकी थोड़ा सा first impression भी बना चुका हूँ और इसके साथ साथ इसका जो voice assistant है hey google वाला वो भी मैं यहाँ पर setup कर चुका हूँ उसकी वीडियो भी बना चुका हूँ तो अब यहाँ पर एक comment आया था जिसमें query आयी थी कि भाई क्या इसके अंदर upscaling जो है वो work करती है या नहीं करती है मतलब sd channel जो tv channels के लिए upscaling जो काम आता है क्या इसके अंदर वो setting available है manually हम उसे enable कर सकते है या नहीं कर सकते है तो अगर आप जानना चाहरे हो भाई करती है रियल में tv upscaling को support करती है नहीं करती तो इस वीडियो को एंड तक देखो काफी कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं तो बिना किस दरी के वीडियो को शुरू करते हैं पसंद आए तो like करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इंट्र सेटिंग उसका इंपूट्स के अंदर तो वहीं आता है सोर्स और वह यह एकाउंट है उसका एपस है उसका डिवाइस प्रेफरेंस है अगर इस पर हम टैप करते हूं तो हमें देखो कहीं भी यहां पर डिस्प्ले का या कुछ ऑप्शन ऐसा नहीं मिलता ऐसा कोई भी ऑप बॉल चीज अवेलबल नहीं अब यहां पर इसके अंदर एक बटन है अगर आप डॉलबी विजन को नेबल चाते हो या फिर डॉलबी विजन को नेबल करना चाते में तो आपको यह ठ्री पैरलॉल यहां पर हमें कहीं भी कोई upscaling से related कोई भी option यहां पर हमें देखने को नहीं मिलता like advanced setting में अगर हम जाते हैं तो dnr है adaptive luma control है और local contrast control mpeg nr है और उसके बाद यह है ठीक है यह mpeg वाला हो गया यहां पर आपको realme 4k 43 वाले tv के अंदर कहीं भी आपको कोई भी setting के अंदर option नहीं मिलेगा tv channels को upscaling करने का लेकिन अब एक बार जड़ा एक app के अंदर दिखाता हूं मैं आपको tv channels चला के यहां पर हो सकता है भाई मेरी इस वीडियो पर copyright आ जाए channel related बट मेरे को आपको qualities दिखा नहीं है तो चलाना पड़ेगा तो सबसे पहले मैं इसे कर देता हूं mute ताकि हम आवाज ना आए उसमें तो tv channels के लिए मैं यहां पर यूज कर रहा हूं kodi app अब हो सकता है आप लोग dth यूज करूं मैंने dth हटा दिया है मैं kodi app से तो यहां पर आप भी इससे लाइव टीवी देख सकते हो अपने android smart tv में आगर आप जानना चाहते हो कैसे तो भाई नीचे कमेंट कर देना मैं आपको setup भी बता दूँगा कैसे setup करना होता है तो यहां पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहां पर पी वीर लिस्ट जो है यह एसा की सेटिंग में देखते हैं क्या इसकी सेटिंग के अंदर और यहां पर सिस्टम के अंदर अगर हम जाएँ यहां पर आप देख सकते हैं कोई ऐसा option upscaling दिख रहा है यह देख सकते हो अभी तक तो कोई आप कोई भी नहीं दिखा है अध्यूस के अधर अगर आपस Okay app करते हैं तो यहां यहां पर यहां पर कुछ Яंप यहां पर नॉर्मल वाला रहा हैändeबल एक इस प्लेजर फॉर वो अब यहां पर मेरे को इसका confirm नहीं है हो सकता है यही अप्सकेलिंग वो यहां पर हम इसे अंडर से लेके मिनिमम ट्वेंटी परसेंट तक कर सकते हो मैं इसे अंडर कर दिया है और अब चलते हैं चैनल की तरह की देखते हैं चैनल की क्या क्वालिटी आती है अगर आप कोडी सब्सक्राइब से यूज करते हो अगर यह आप इसमें टीवी में चलते हो यहां पर HD चैनल यहां पर हैं चला कर दिखाता हूं उसके बाद आप यहां पर क्वालिटी अपने आप ज़ाज कर लेना और यहां पर यहां पर यह वैरी कर सकता है हो सक्ता है अगर आप डिस के साब से आप यहां पर खुदी जज कर लो देख लो आप क्वालिटी क्या रही है एच डी के अकॉर्डिंग और अगर हम यहां पर इसके नीचे देखें इन्फोर्मेशन में मैं आपको इन्फोर्मेशन भी दिखा देता हूं और उसके बाद अगर हम यहां पर यह कोई और चलाते हैं लाइक मैं सोनी सब चलाता हूं एच डी वाला तो यहां पर मैंने इसे टैप कर दिया तो यह भी 540 पे है लेकिन क्वालिटी सप्राइजिंग ली काफी बढ़िया लग रही है मुझे तो यहां पर सेटिंग के अंदर आप मैनुली अप्सकेलिंग को इनेबल नह के अंदर थोड़ा सा टाइम लेता है क्वालिटी का अडिजस्ट होने में और एक दो सेकंड के बाद यह काफी बढ़िया क्वालिटी जो है वो प्रोवाइड करता है चैनल की तो यहां पर आप सभी के सामने है अब मैं एक बार आपको SD चैनल भी दिखा देता हूं लाइक यहां पर यह भी एक अच्छी चीज है इसके अंदर तो मैनुली आप इसके अंदर अपस्केल नहीं कर सकते चैनल को कि उनकी क्वालिटी आप बढ़ा लो या कुछ बढ़ा लो अब यह मैं को इसका बता रहा हूं इसमें लाइव टीवी चल रहा है यहां पर मैं आपको इस लाइव टीवी चलाते हो तो क्वालिटी आपको क्या देखने को मिलेगी अपने चैनल पर तो यहां पर काफी सारे लोगों के मन में जो डाउट होगा वो यहां पर क्लियर हो चुका होगा यह थी वीडियो आई होप आपको वीडियो पसंद आयोगी अगर अच्छी लग र देना और में दो तब से नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग